Hello guys, welcome to the new video lecture. और जैसा कि मैं आपको बता दूं कि Magnetic circuit का ये जो लेक्चर है जिसमें कि मैं इंड्यूस्ड emf के बारे में बताऊंगा, इसके पहले मैंने Magnetic circuit के तीन लेक्चर कंप्लीट कर चुका हूं, जिसमें मैं बेसिक डेफिनेशंस, इलेक्ट्रिक सर्किट और Magnetic circuit के बीच में डिफरेंस और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ फैराडे लॉ में एक्सप्लेन कर चुका हूं। अगर अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा हुआ है तो प्लीज़ पहले उस वीडियो को देखिए, क्योंकि उसका रीज़न ये है वहाँ पर मैंने बेसिक टर्म्स डिफाइन किए हुए हैं। अगर आपको वो समझ में नहीं आता है तो यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं डिफ़िकल्टी होगी समझने में। तो पहले आप Magnetic circuit के प्रीवियस वाले लेक्चर्स देख लीजिए, उसके बाद आप डायरेक्टली इस लेक्चर को देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम स्टार्ट करने से पहले, यहाँ पर मैं इंड्यूस्ड emf है जो कि सेल्फ और म्यूचुअल होता है, इसको स्टार्ट करने से पहले मैं हल्का सा दो मिनट के लिए आपको रिवाइज़ करा दूं कि लास्ट टर्न पे मैंने बताया क्या था लास्ट लेक्चर में। लास्ट लेक्चर में मैंने बहुत इंपॉर्टेंट एक एक्सपेरिमेंट की डिस्कशन किया था जो कि फैराडे लॉ था। फैराडे ने ये बताया था कि यहाँ पर एक जैसे कि कोई कॉइल है, ठीक है, इस कॉइल में अगर ये मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू चेंज हो रही है, लास्ट टाइम पर मैंने एक्सपेरिमेंट बताया था कि ये एक कॉइल थी और ये एक मैग्नेट था। जब हम इस मैग्नेट को इसके नज़दीक ले जा रहे थे तो इस कॉइल में एक इंड्यूस्ड emf आ रहा था। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल एक बात दिमाग में बैठा लेनी है कि किसी भी कॉइल में अगर मैग्नेटिक फ्लक्स क्या हो रहा है, चेंज हो रहा हो, अगर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है तो उसमें इंड्यूस्ड emf आएगा। Again I am repeating my words, अगर किसी भी कॉइल में कोई भी फ्लक्स चेंज हो रहा है, कोई भी फ्लक्स चेंज हो रहा है तो उस कॉइल में इंड्यूस्ड emf आएगा। ठीक है, और इंड्यूस्ड emf का मैग्नीट्यूड E बराबर N D phi by D T होता है, जो कि फैराडे ने बताया था, और इसकी जो डायरेक्शन होती है वो हम लोग निकालते हैं लेंज लॉ के, लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था। इसी का आगे मैं फर्दर चीज़ें एक्सप्लेन करना चाहूँगा। यहाँ पर देखिएगा, अब जो इंड्यूस्ड emf आया था उस इंड्यूस्ड emf को हमने दो पार्टों में ब्रेक कर दिया। एक होगा self induced emf और एक होगा mutual induced emf। सेल्फ को स्व प्रेरण बोलते हैं, म्यूचुअल को अन्योन्य प्रेरण बोलते हैं। ट्वेल्थ लेवल पे आप लोगों ने पढ़ा होगा self induced emf और म्यूचुअली induced emf। इसको डिटेल में बताने से पहले मैं थोड़ा सा आपको इसका डिफरेंस बता देता हूँ। What is the difference between self induced emf और Mutual induced emf। तो यहाँ पर मैंने दो डायग्राम्स बनाए हुए हैं, ध्यान से देखिएगा। सबसे बड़ा डिफरेंस तो ये है कि जो आपका self induced emf होगा, जो भी self induced emf होगा उसमें एक ही कॉइल होगी।
ठीक है। और जबकि म्यूचुअली induced emf में जो कॉइल होंगी वो दो कॉइल होंगी और दोनों कॉइल आसपास रखी होंगी, ठीक है। ये देखिएगा, ये कॉइल नंबर वन है आपकी और ये कॉइल नंबर टू है, ठीक है। तो दो कॉइल हैं और दोनों कॉइलें आसपास रखी हुई हैं, पहला डिफरेंस। दूसरी चीज़, सेल्फ का मतलब क्या होता है? सेल्फ का मतलब होता है खुद में ही, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और, अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि अगर कहीं पर भी फ्लक्स चेंज होगा तो उसमें क्या आएगा, इंड्यूस्ड emf आएगा। तो इंपॉर्टेंट बात यह है कि फ्लक्स आखिर चेंज होगा कैसे, फ्लक्स आखिर चेंज कैसे होगा, ये भी एक बिग क्वेश्चन है। तो यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करना चाहूँगा आपको। मैंने बताया था जो एमएमएफ होता है, एमएमएफ बराबर होता है N into I. Previous lecture में मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ, एमएमएफ बराबर N into I. MMF की वजह से जो उत्पन्न होता है वो उत्पन्न होता है फ्लक्स, ठीक है। एमएमएफ बराबर एन आई होता है और एमएमएफ की वजह से जो उत्पन्न होता है वो क्या होता है, फ्लक्स होता है। यानी कहीं ना कहीं जो फ्लक्स होता है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है, एमएमएफ पे डिपेंड करता है, डिपेंड करता है। तो यहाँ पर फ्लक्स प्रोपोर्शनल टू एमएमएफ की वैल्यू हम लिख सकते हैं एन आई। एन हमारा क्या है, कांस्टेंट है, नंबर ऑफ टर्न्स होता है। तो मैं डायरेक्टली लिख सकता हूं यहाँ पर जो फ्लक्स होगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, करंट के प्रोपोर्शनल होगा। यानी कि करंट की वैल्यू को चेंज करके हम किसकी वैल्यू को चेंज कर सकते हैं, फ्लक्स की वैल्यू को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको आंसर मिल गया है क्या, कि फैराडे ने ये बताया था कि अगर कभी भी फ्लक्स का चेंज होगा तो फ्लक्स के चेंज की वजह से जो आएगा वो क्या आएगा, इंड्यूस्ड emf आएगा, ठीक है। अब ये फ्लक्स का आखिर चेंज होगा किसके चेंज होने की वजह से, करंट के चेंज होने की वजह से। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया। तो यहाँ पर self induced emf के लिए जो सर्किट बना हुआ है वो आपको दिख रहा है। यहाँ पर एक कॉइल लगी हुई है, नॉर्मल सी बात है। अब जब कॉइल है तो कॉइल का, जब कॉइल है तो कॉइल का अपना खुद का एक क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड होगी, होगी कि नहीं होगी, ये मैंने यहाँ पर दिखाई हुई है। अब इस कॉइल का मैग्नेटिक फ्लक्स हम कैसे चेंज कर सकते हैं, इस करंट की वैल्यू को चेंज करके कर सकते हैं, ठीक है। अब इस करंट की वैल्यू को हम कैसे चेंज करेंगे, ये देखिएगा, एक वेरिएबल रेजिस्टेंस लगा हुआ है। अगर कहीं पर भी रेजिस्टेंस के ऊपर इस तरह से लगा हुआ है, इसको हम लोग बोलते हैं रियोस्टेट, और रियोस्टेट की हेल्प से हम रेजिस्टेंस की वैल्यू को क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही हम रियोस्टेट की वजह से करंट को चेंज करेंगे, तुरंत ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो भी क्या होने लगेगा, चेंज होने लगेगा। और फैराडे ने बताया था जैसे ही मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तुरंत सर्किट में क्या आ जाएगा, इंड्यूस्ड emf आ जाएगा। इसको हम लोग बोलेंगे self induced emf. सेल्फ क्यों बोल रहे हैं यहाँ पर, self induced emf इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इसी ही कॉइल का हमने करंट चेंज किया, इसी ही कॉइल का क्या चेंज हुआ, फ्लक्स चेंज हुआ और इसी कॉइल में क्या आया, इंड्यूस्ड emf आया। तो सारा का सारा इसी कॉइल में हो रहा है, इसीलिए इसको बोलते हैं हम लोग self induced emf। ठीक है, मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। self induced emf में क्या होगा, हम जैसे ही रेजिस्टेंस की वैल्यू चेंज करेंगे तुरंत करंट की वैल्यू चेंज होगी, करंट की वैल्यू चेंज होगी तो यहाँ पर फ्लक्स की वैल्यू चेंज होगी, और जैसे ही फ्लक्स की वैल्यू चेंज होगी तो फैराडे लॉ के अकॉर्डिंग उसमें क्या आ जाएगा, इंड्यूस्ड emf आ जाएगा। ठीक है, और ये इसी ही कॉइल में आ रहा है तो इस वजह से इसको हम लोग बोलेंगे self induced emf। ठीक है, अब Mutual induced emf की बात करते हैं। Mutual induced emf का मतलब ये होता है कि जब हम कॉइल वन की करंट चेंज करेंगे तो उसके बगल वाली कॉइल में अगर इंड्यूस्ड emf आ रहा है तो इसको हम लोग बोलेंगे म्यूचुअल, यानी कि चेंज हम इधर करेंगे और इंड्यूस्ड emf कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा। तो ऐसे इंड्यूस्ड emf को हम लोग बोलेंगे Mutual induced emf। समझ में आया? तो दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस क्या है यहाँ पर कि जब self induced emf की बात करते हैं तो वहाँ पर एक ही कॉइल होती है और उसी ही कॉइल का आपका इंड्यूस्ड emf उसी कॉइल में आता है और उसी का फ्लक्स चेंज होता है। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर दो कॉइल्स होती हैं जो कि अगल-बगल रखी रहती हैं और पहली वाली कॉइल में हम करंट की वैल्यू चेंज करते हैं तो दूसरी वाली कॉइल में यहाँ पर इंड्यूस emf आता है, इसको हम लोग बोलते हैं Mutual induced emf। ये बेसिक डिफरेंस है दोनों के बीच में। अब मैं डिटेल में इसमें बात करने जा रहा हूँ। ठीक है, तो पहले बात करते हैं self induced emf की। Self induced emf, जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको डेफिनेशन में बताया हुआ है कि ये एक ऐसा emf होता है जो कि फ्लक्स में चेंज की वजह से आता है, ऐसा इंड्यूस emf जो कि फ्लक्स में चेंज की वजह से आता है बाय इट्स ओन टर्न्स, मतलब उसके खुद के सर्किट में जब हम करंट को चेंज करते हैं तो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है और उसी सर्किट में इंड्यूस emf आता है, तो उसको हम लोग बोलेंगे self induced emf। Previously अभी मैं बता चुका हूँ। अब यही कॉइल वाला डायग्राम मैंने बनाया हुआ है, जो प्रीवियस डायग्राम था वही है कि यहाँ पर एक कॉइल है, इस कॉइल को देखिएगा, इसमें यहाँ पर हमने टर्न्स को इस तरह से लपेटा हुआ है और यहाँ पर हमने एक रियोस्टेट लगाया हुआ है और इसमें करंट फ्लो हो रही है। वही चीज़ है, जैसे ही हम रेजिस्टेंस की वैल्यू को चेंज करेंगे, आपको पता है फ्लक्स प्रोपोर्शनल टू आई होता है, पहले मैं बता चुका हूँ। जैसे ही मैं रेजिस्टेंस की वैल्यू को चेंज करूँगा तुरंत करंट की वैल्यू चेंज हो जाएगी, करंट की वैल्यू चेंज होगी तो यहाँ पर ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अगर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स सॉरी यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो फ्लक्स चेंज की वजह से जो सर्किट में आएगा वो क्या आ जाएगा, इंड्यूस्ड emf आ जाएगा।
ठीक है, फैराडे लॉ के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो इस ईएमएफ को हम लोग बोलेंगे self induced EMF. ठीक है, तो यहाँ पर मैं मान लेता हूँ कि consider a coil having N number of turns. ये जो नंबर ऑफ टर्न्स यहाँ पर लपेटे हुए हैं, मान लेते हैं नंबर ऑफ टर्न्स एन है और इसमें करंट फ्लो हो रही है आई, ठीक है, और जो फ्लक्स आ रहा है सर्किट में वो फाई आ रहा है। ठीक है, अब सपोज that current जो है हम क्या कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं, जिसकी वजह से इंड्यूस ईएमएफ आ रहा है। इस इंड्यूस ईएमएफ को हम लोग क्या बोलेंगे, self induced EMF बोलेंगे। लास्ट टर्न पे मैंने बताया था ई बराबर जो होता है वो होता है N D phi by D T. अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा बेटर एक्सप्रेशन बनाएंगे। इसमें D I upon D I, इससे अगर हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो इसको अब हम रीअरेंज करेंगे। रीअरेंज कैसे करेंगे, यहाँ से हम एन उठाएंगे, यहाँ से डी फाई उठाएंगे और यहाँ से डी आई उठाएंगे। इसको हम एक साथ लिख लेंगे और D I upon D T को एक साथ लिख लेंगे। मतलब ये जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है एक बार फिर से देख लीजिए, ई बराबर N D phi by D T होता है। उसके बाद हमने D I upon D I से दोनों, अ, ऊपर नीचे हमने मल्टीप्लाई कर दिया है और उसको रीअरेंज कर दिया है। रीअरेंज कैसे किया है, हमने एन उठाया है, डी फाई उठाया है और डी आई उठाया है, इसको एक साथ लिख दिया है और ये जो D I upon D T है इसको हमने यहाँ पर लिख दिया है। ठीक है, तो यहाँ पर एक एक्सप्रेशन बन जाएगा ई बराबर ई बराबर N D phi by D I into D I upon D T. ऐसा मैंने क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर एक, अ, दूसरा एक्सप्रेशन मुझे देना है, तो यहाँ से आ जाएगा ई बराबर L D I by D T. ठीक है, और जो ये टर्म है इसकी वैल्यू एल के बराबर होती है। एल क्या है अभी मैं थोड़ी देर बाद बता रहा हूँ, तो ये फॉर्मूला आप याद रखिएगा कि किसी सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ जो होता है, सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ, ठीक है, सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ की अगर मैं बात करूंगा तो वहाँ फॉर्मूला बनता है ई बराबर L D I by D T, where L की वैल्यू जो होती है वो किसके बराबर होती है, एन फाई अपॉन आई। ये देखिएगा, ये एन, यहाँ से मैं दिखा दे रहा हूँ, ये अगर आप इन दोनों को आपस में कंपैरिजन करेंगे, ठीक है, तो यहाँ से ये देखिएगा D I upon D T के बगल में जो टर्म लिखा हुआ है वो किसके बराबर हो जाएगा, एल के बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो ई बराबर हो जाएगा L D I by D T और एल की वैल्यू जो आ जाएगी वो आ जाएगी N into phi upon I. ये देखिएगा यहाँ से एन फाई और आई के बराबर आ जाएगा, वेयर एन क्या है, नंबर ऑफ टर्न्स हैं, फाई जो है फ्लक्स है और आई क्या है, करंट है। ये मैं पहले डिफाइन कर चुका हूँ। अब एल है क्या, एल को हम लोग यहाँ पर बोलते हैं self inductance. एल को हम लोग बोलेंगे तो इस एक्सप्रेशन में यहाँ पर जो L आएगा, L को हम लोग बोलते क्या हैं, self inductance बोलते हैं, self inductance, ठीक है। और इसकी वैल्यू जो होती है वो N into phi upon I. अब ये L है क्या, अभी मैं डिफाइन करने वाला हूँ इसका Inductance का मतलब क्या होता है। अब देखिएगा Inductance, Inductance का मतलब क्या होता है। अभी जैसे कि मैंने बताया था कि जो मैंने कॉइल बनाई हुई थी, जैसे कि एक मैंने पीछे कॉइल बनाई हुई थी जिसमें मैंने इस तरह से वाइंडिंग को लपेटा था, इसको ये तो ओरिजिनल डायग्राम है, लेकिन सर्किट रिप्रेजेंटेशन में इसी कॉइल को हम लोग इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और इसके ऊपर इस तरह से L लिख देते हैं। ये L actually में होता क्या है, इस L को हम लोग बोलते हैं Inductance बोलते हैं। अब ये Inductance भी दो तरह का होगा, एक self inductance होगा और एक क्या होगा, Mutual inductance होगा। self induced EMF की वजह से जो Inductance आता है उसको self inductance बोलते हैं, और Mutual induced EMF की वजह से जो आता है उसको हम लोग बोलते हैं Mutual inductance, ठीक है। अब ये Inductance आखिर में है क्या, Inductance होता क्या है, Inductance किसी कॉइल की प्रॉपर्टी होती है। जैसे कि मैंने बताया था एक कॉइल है, कॉइल के ऊपर एल लिखा हुआ है, ये किसी कॉइल की प्रॉपर्टी होती है जो कि करंट के चेंज को अपोज करेगी, करंट के चेंज को अपोज करेगी। मतलब एक कॉइल की ऐसी प्रॉपर्टी जो कि करंट को चेंज होने में विरोध करे, करंट को चेंज होने में अपोज करे, उसको हम लोग बोलते हैं Inductance. और अगर ये self induced EMF में आ रहा है तो self inductance होगा, अगर Mutual induced EMF में आ रहा है तो उसको बोलेंगे Mutual inductance, ठीक है। क्योंकि अभी मैंने self induced EMF बताया है तो यहाँ पर जो हम लोग लिखेंगे वो हो जाएगा self inductance लिखेंगे इसको, समझ में आया, ठीक है। तो फिर से मैं बता दे रहा हूँ, Inductance क्या होती है, Inductance किसी कॉइल की प्रॉपर्टी होती है जो कि अपोज करती है चेंज इन करंट। अब चेंज इन करंट को अपोज क्यों कर रही है, नॉर्मल सी बात है, लेंज लॉ यहाँ पर लग रहा है। लेंज ने क्या बताया था कि वह अपने उस कारण का विरोध करेगा जिसके कारण वह उत्पन्न हुआ है। तो यहाँ पर इंड्यूस्ड EMF, प्रीवियस जो सर्किट था, प्रीवियस सर्किट में जो इंड्यूस्ड EMF यहाँ पर आ रहा था, इंड्यूस्ड EMF इसमें आ रहा था, किसकी वजह से आ रहा था, चेंज इन करंट की वजह से आ रहा था। तो वह इंड्यूस्ड EMF जो होगा ऐसा होगा कि अपने कारण का क्या करेगा, विरोध करेगा। इसमें उत्पन्न होने का कारण चेंज इन करंट है, तो इस करंट का क्या करेगा, वो अपोज करेगा, ठीक है। तो सर्किट की वह प्रॉपर्टी, किसी कॉइल की वह प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी ऑफ कॉइल जो कि अपोज करे चेंज इन करंट में, ठीक है। और L की वैल्यू क्या होती है, फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, N into phi upon I, इसकी यूनिट जो होती है वो हेनरी होती है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, ये self inductance. फिर उसके बाद बात करते हैं Mutual induced emf. जैसा कि मैंने प्रीवियसली बताया था, Mutual induced emf में क्या होगा, यहाँ पर दो कॉइल होंगी। मान लेते हैं एक कॉइल नंबर वन है जिसमें N one number of turns हैं और एक कॉइल नंबर टू है जिसमें N two number of turns हैं, ठीक है। अब हम करेंगे क्या, जो पहली वाली कॉइल है उसमें देखिएगा रियोस्टेट लगा हुआ है, ठीक है। तो जब हम रियोस्टेट की वैल्यू को चेंज करेंगे तो यहाँ पर करंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। जब करंट की वैल्यू चेंज हो जाएगी तो इससे जो भी फ्लक्स निकल रहा होगा उस फ्लक्स की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। जब इस फ्लक्स की वैल्यू चेंज होगी तो इस वाली सेकेंड नंबर कॉइल में जो इंड्यूस्ड emf आएगा उसको हम लोग बोलेंगे Mutual induced emf। फिर से समझ लीजिए, करंट हम यहाँ की चेंज कर रहे हैं और इंड्यूस्ड emf coil number two में आ रहा है। समझ में आया कि जो भी कॉइल नंबर वन की हम करंट चेंज करेंगे और इंड्यूस्ड emf जो आएगा वो कॉइल नंबर टू में आएगा, इसको हम लोग बोलेंगे Mutual induced emf, ठीक है। अब एक ये सिंबल जी बना रहता है, इस जी को हम लोग बोलते हैं गैल्वेनोमीटर। एक्चुअली में जो इंड्यूस्ड emf होता है उसको चेक हम करते हैं कि सर्किट में emf आ रहा है कि नहीं आ रहा है, उसको गैल्वेनोमीटर की हेल्प से चेक करते हैं। अगर गैल्वेनोमीटर का पॉइंटर डिफ्लेक्ट कर रहा है तो ये बताता है कि उसमें इंड्यूस्ड emf आ रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर देखिएगा डेफिनेशन लिखी हुई है, the phenomena of generating induced EMF by changing in current in neighbouring circuit. ये वर्ड इंपॉर्टेंट है। नेबरिंग सर्किट का मतलब ये होता है कि बगल वाले सर्किट में अगर हम करंट की वैल्यू या फ्लक्स की वैल्यू को चेंज कर रहे हैं और दूसरे सर्किट में इंड्यूस्ड emf आ रहा है तो उसको हम लोग बोलते हैं Mutually induced emf, ठीक है। अब पीछे जो मैंने फॉर्मूला बताया था ई बराबर L D I by D T, मैंने पीछे फॉर्मूला बताया था ना L D I by D T, तो यहाँ पर एल की जगह जो आ जाएगा वो एम आ जाएगा। क्यों? क्योंकि मैंने बताया था जो एल होता है वो होता है self inductance, ठीक है, और जो यहाँ पर एम होगा वो होगा Mutual inductance होगा, ठीक है, Mutual inductance होगा। बस केवल इतना डिफरेंस है। वहाँ पर होगा ई बराबर, मैंने फॉर्मूला बताया था L D I by D T, और यहाँ पर जो फॉर्मूला आएगा वो आ जाएगा M D I by D T. L जो होता है वो होता है self inductance, ठीक है, और एम जो होगा वो होगा Mutual inductance, ठीक है। तो यहाँ पर एम की वैल्यू क्या है, अब यहाँ पर कुछ, अ, चीज़ें एज्यूम कर लेते हैं। मान लेते हैं जो कॉइल नंबर वन में करंट I one है, फ्लक्स जो है वो फाई वन है, कॉइल नंबर वन में टर्न्स एन वन है, कॉइल नंबर टू में टर्न्स जो हैं वो यहाँ पर एन टू हैं, एन टू, सॉरी यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, एन टू होगा, ठीक है। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं, Mutual inductance की बेसिक डेफिनेशन क्या होती है। Mutual inductance बराबर होता है flux linkage in coil two divided by current in coil two. अब यहाँ पर एक वर्ड आया है फ्लक्स लिंकेज, ठीक है। फ्लक्स लिंकेज का मतलब क्या होता है मैं समझाता हूँ। जैसे कि मान लीजिए कोई कॉइल है, जिसमें नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं, एन है, और इसमें जो फ्लक्स है वो क्या है, फाई। तो अगर मैं टोटल फ्लक्स की बात करूंगा तो टोटल फ्लक्स क्या हो जाएगा, एन इंटू फाई, ठीक है। तो इस एन इंटू फाई को जो हम लोग बोलते हैं उसी को हम लोग बोलते हैं फ्लक्स लिंकेज, ठीक है। एन इंटू फाई जो होता है वो फ्लक्स लिंकेज होता है। अब यहाँ पर है flux linkage in coil two divided by current in coil one. तो फ्लक्स लिंकेज कॉइल टू में क्या होगा, देखिएगा ऊपर डायग्राम बना हुआ है। यहाँ पर जो ये जो कॉइल नंबर टू है इसमें कितना फ्लक्स जा रहा है, देखिएगा ये वाला फ्लक्स इसमें आ रहा है तो फ्लक्स हो गया फाइव वन, और यहाँ पर नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं, वो कितने हैं, एन टू। तो ये हो जाएगा flux linkage N two into phi one आ जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा N two into phi one, ये गलत लिखा हुआ है, N two into phi one हो जाएगा। और करंट इन कॉइल वन कितना है, आई वन है। तो ये हो जाएगा Mutual Inductance की बेसिक डेफिनेशन। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो यहाँ पर फिर से मैं एक बार आपको रिवाइज कराए दे रहा हूँ। यहाँ पर स-, दो तरह के इंड्यूस ईएमएफ की मैंने बात की है, सेल्फ और म्यूचुअल। अगर हम इस सर्किट, यहाँ पर एक ही कॉइल होगा, यहाँ पर आपकी दो कॉइल होंगी, पहली बात। दूसरी चीज़ यहाँ पर, यहाँ पर इस, इस कॉइल की करंट की वैल्यू को हम चेंज करेंगे, जिसकी वजह से फ्लक्स चेंज होगा, और फ्लक्स चेंज होगा तो यहाँ पर इंड्यूस ईएमएफ आएगा, तो इसको बोलेंगे self induced emf, ठीक है। यहाँ पर जो इसके कारण जो Inductance आता है उसको हम लोग बोलते हैं self inductance आता है, ठीक है, इसको एल से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हम कॉइल नंबर वन की करंट चेंज करते हैं और इंड्यूस ईएमएफ सेकंड वाले में आता है, इसको बोलते हैं Mutual induced emf, और इसकी वजह से जो Mutual inductance आता है उसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं एम से, ठीक है। तो Inductance क्या होता है, Inductance किसी भी कॉइल की वो प्रॉपर्टी होती है, inductance is a property of the coil which oppose the change in current, जो कि चेंज इन करंट को क्या करती है, अपोज करती है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है self induced emf और Mutual induced emf के रिगार्डिंग, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, ठीक है।